नमस्ते खुलूंखा एब्रीवन मैं आप सबसे ये ये साल खतम होने वाला है 2022 और मैं इस इस अफसर में आप लोग से मैं मिलने आया हूँ मैं आप से बात करने आया हूँ और मैं चाहता था कि अगर आपका कोई सवाल हो अगर आपको मुझे से कुछ बात करना हो तो मैं इस साल के अंत में आप से अगर इंटरेक्शन करके कुछ बोल सकूँ तो बहुत अच्छा रहेगा मुझे भी बहूत चीज़ आप से बात करना है मैं जानता हो कि बहुत तरीके बहुत जगे में कहीं कहीं में हमारा ये साल अच्छा भी रहा है और कहीं कहीं में बहुत खराब भी रहा है ये साब personally बहुत लोग जिनको मैं पहचानता था मेरे परिवार से उनका दिहान थुआ कोवेट के लिए बहुत लोग उनको हमने help भी किया और बहुत लोग जो तुरुपरा से बाहर थे उनको help किया कभी नहीं देखा कौन बिंगॉली था, कौन मुसलिम था, कौन हिंदू था, कौन क्रिश्चन था करोना एक ऐसा महामारी है जो किसी का जाद धर्म देखकर किसी को अटाक नहीं करता है हमारे एकॉनमी को अटाक करता है, हमारे परिवार और व्यवस्ता को अटाक करता है मैं यह साल अंत हो रहा है और I wanted you all अगर आपके पास कुछ questions थे तो मैं उसमें भी जवाब दूँ बहुत लोगों ने मुझे सवाल भी भेजा है और मैं उसका answer देना चाहता हूँ शिरुवात करते हैं लिकिन मैं एक बात सब को कहना चाह रहा हूँ कि यह साल खतम हो रहा है let us look at 2022 with positivity जो negativity था वो यह साल खतम होने के बाद हमें अंदर से निकालना चाहिए थांसा प्यार से बढ़ता है थांसा सिर्फ बोलने से नहीं बढ़ता है थांसा जब आप किसी और को गाली नहीं देते हो तब आगे बढ़ता है थांसा जब आपने अंदर क्रोध नहीं रखते हो तब आगे बढ़ता है थांसा तब ही आगे बढ़ता है जब आपके दिल में प्यार होता है और किसी को माफी करने के लिए एक शमता भी होता है थांसा आप सिर्फ बोलने से नहीं होगा थांसा का मतलब है सबसे प्यार करो और अगर आपको सबसे प्यार करना है और आपको थांसा चाहिए तो मैं आप सबको अनुरोद करता हूँ कि अपने दिल के अंदर जो क्रोध है अपने दिल के अंदर जो नाराजगी है अपने दिल के अंदर जो नफरत है उसको आप हटाने की कोशिश कीजिए आने वाले साल में positively किसी को help कीजिए किसी के success से मत जलिए किसी के दुख दर्द में शामिल होए और उनको help कीजिए वो जो आपके अंदर feeling आएगा वो कई बार पैसे से ज़्यादा मिलेगा आपको उससे जो natural जो genuine प्यार मिलता है वो बहुत important होता है बहुत लोगों ने questions मुझे भेजा है मैंने कहा था कि questions भेजने के लिए तो मैं शुरुबात करता हूँ पहला question है किनका आया है first question हाँ देखे आप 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 साधन चाक्मा रॉम राइसे बारी आप से वी गो तो पीप्ल उन बहुत बाइस रबाइबवाद आप तांसा आप इस केरा then Mok, Darlong, Molsom etc. Yes you're all part of the Thansa all 19 tribes are part of the Thansa so are the Darlongs so are the people from the Halam community, so are the Molsoms, so are all the non-Kogbarok Twe 270 tribes are also a part of our Thansa, it's a positive, we are all Bukungbara don't forget that and when we are all Bukungbara then we may think that we are different from each other but the outside world looks at us as Bukungbara don't forget that that's why we become united outside our states अगर आप दिल्ली जाओगे बैंगलोर जाओगे आप हैदरबाद जाओगे तो कोई नहीं बोलता है कि मैं तृप्रा से हूँ मैं जमत्या हूँ मैं देबर्मा हूँ मैं चाक्मा हूँ मैं मौग हूँ मैं नागा हूँ कोई यह बात नहीं बोलता है सब यही बात बो तृप्रा के अंदर भी रखना है हमको पहले थांसा के लिए सबको एक होना चाहिए और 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 नाइंटीन ट्राइब शुद बीवन एक सवाल आया है पिंकु देब से Sir, I want to know about your view on domicile criteria for government jobs तृप्रा और अर्मोस्ट नौटीसनर्स आफ मेरे मेरे मैंडिटरी फोर गेटिंग जॉब्स जॉब्स इन रिस्पेक्टिव स्टेट्स देखे हर स्टेट में एक रेजरेवेशन कोटा होना चाहिए क्योंकि अगर बाहर के ही लोग आकर हमारे स्टेट में नौकरी लेंगे Central Government job में आपका एक Central Reservation कोटा रहता है लेकिन हर स्टेट का एक अधिकार होता है कि वहां के लोगों को वो एक Reservation बना कर रखे तो अगर तुपरा में लोग पहले से Ready हैं उस एरिया में काम करने के लिए तो बाहर से किसी को लेकर आकर हमें काम करने से ये हमारा नुकसान होता है बिहार, UP, मद्रपदेश, पंजाब सबके वहां में पहले से बहुत अफसर मिल रहा है हमारे लोगों को यहां में मौका कम मिलता है इसके लिए मुझे लगता है कि जो State Government Jobs है जो ADC का जॉब है उसमें सबसे पहले preference वहां के locals को मिलना चाहिए जो ऐसा फील्ड हो जहां में हमें quality workers चाहिए जैसे कि आप देखे doctors if we need quality doctors and we do not have the requirement हमें कोई problem नहीं होना चाहिए बहार से आद्मी को लेकर लेकर आए हम क्यूंकि technical areas में जहां में हमारा वो है वहां से हमको आद्मी को लेकर आने ही पड़े बभघबा बभघबागरा क्या वभघबागराश्यै थे सा सैक हरू हरू लेकर तो क इन नम्यूनर क्या वैघबागरबागरा प्रूछीन Hadi in hands with BJP. BJP is in hands with IPFT. I don't have any alliance with BJP. In fact, in the ADC election, we fought against the BJP and we did a very good job. Even in the upcoming village council election, we will be fighting on our own. We do not want to do any alliance with any political party which does not agree with our ideology and which also tries to bring in religion to divide the society. I am very clear on that. Diganth, you should understand that. Kaushik Shinga has asked me, I want to know about your health condition and nothing else. Kaushik better in trying to improve health is wealth. मैं भी सोच रहा हूँ कि 2022 में अगर हमें आगे बढ़ना है तो मुझे physically fit रहना चाहिए और physically fit रहने से ही mental health आगे बढ़ता है. अगर आप mentally happy हो तो physically भी आपको जादा काम करने के लिए आफसर मिलेगा. लेकिन एक चीज़ बहुत important है कि हमको mentally, physically तो है लेकिन mentally positive रहना चाहिए. Next question is Good afternoon, Your Highness. I listen very carefully to your speech, Babagra. You said if given a written promise to Greater Tepra Land, then you will form alliance with any national parties. But nowadays, propaganda is being spread in your name that BJP has negotiated with Teepra Motha and there will be an alliance before the assembly. You are our guide, so think a little. ये वे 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 बर्मा से. Shamel, let me tell you one thing. I am not for sale and I am not going to compromise on my demand or my ideology. The question of us having alliance with BJP if they do not agree to give us greater Teepra land in writing does not arise. I am very clear on that. People may say whatever they want to. Teepra Motha was built by me and I will decide that Teepra Motha will not compromise on its true ideology. There is a question by Misti Dev Barma. Bubhagra, what about jobs for ADC youth? Because it is 28 years, 25 years of left and 3 years of BJP. There is no post for ADC youth and big reason for financial problem for us to support. मैंने पहले से बोला है कि ADC को हमने हमेशा एक 130 बेटा जैसा ट्रीट किया है State Government में. CPM ने ADC को 130 बेटा जैसा ट्रीट किया. इसके लिए ADC के एरिया में 68% एरिया है लेकिन funds 2-3% जादा जाता था. आज नया सरकार आया है और नया सरकार में भी हमें बहुत टाइम लगता है कि पैसा रिलीज एकदम होता नहीं है सौतेले बेटे जैसे हमें यह रखा गया है. I understand that and that is why we have decided to go to the Government of India and say that give us a one-time constitutional settlement of a greater तीप्रन लैंड. जब तक हमें हमारे past full political and economic अधिकार हमारे हाथ में नहीं आएगा तब तक हम लोग सिर्फ state government से या central government से भीख ही मंग सकते हैं. यह जो more power का बात करते हैं जब तब more power को आप define नहीं करते हो जब तक आप मुख से बोलते हो more power लेकिन कागश से कुछ नहीं आता है तब तक हमें नीचे रखने के लिए दबाने के लिए और हमारे constitutional rights को suppress करने के लिए ही यह चीज़ किया जाता है. Renton Tiprasa Renton Tiprasa we are living in general area निया Jamthung Kamalpur which you visited a few months ago our village is Karma Ranga but my view my point is that we the people of Karma Ranga want to convert our village into ADC area we have written many proposals to many leaders including MDC Animesh Dehbarma when he visited Mahadev Bazar few months ago till now no response we are almost 300 families in this village and kindly request you to look into this matter personally Renton Dehbarma Renton last assembly mein Vidyu Dehbarma ने ये matter को raise किया था almost 36 villages है जो ADC से बाहर है और वो ना की municipal में भी है ना की ADC में भी है इस issue को मैं personally January में take up करता हूँ और मैं कोशिश करूँगा जैसे भी करके हम आपको ADC village के अंदर लाए कोई भी तीपरासा गाउं जो बाहर है ADC से उसको वंचित नहीं होना चाहिए thank you rent on the barma for bringing up this issue मैं इसको follow up करता हूँ next question is from I heard all government school in TTA ADC will be in English medium I want all schools to be in English medium in the ADC areas and even in Tripura also because until we do not learn English, until we do not communicate in a language which the whole country is communicating in or the world is communicating in, we will never be able to get jobs, we will never be able to progress we will never be able to articulate our point of view we do not have the funds right now but whatever we are trying, we are trying our best, I am hopeful that if in 2023, Tipra Mautha comes to power, the first thing we will do is use all the power that we have to ensure that every school in ADC and even outside ADC has an English language subject being taught and our students getting appropriate communication and skill levels which will be imparted through English from Jamatya from Jamatya from Jamatya regarding Patal Kanyaya regarding Patal Kanyaya Bubagra I will not I will not give you a advice for me that you want NRC and I also want to NRC but I am for the CA because if you cannot आपने हटाये नहीं तो NRC का मतलब कुछ नहीं रहेगा तरुपरा में मेरा और एक पैरलल लाइन है ग्रेटर तीप्रे लाइन का क्योंकि मैं सुप्रीम कॉर्ट में कब तक मैं इंतजार करूं क्योंकि अगर 2026 में डी लिमिटेशन हुआ और उसके पहले सुप्रीम कॉर्ट ने हमारे पक्ष में ओर्डर नहीं दिया तो हमारे तीप्रासा लोग जो 90% थे आज आज 30 है बाद में और भी प्रॉब्लम में आएंगे इसी के लिए मैं एक पैरलल कॉन्वर्सेशन रख रहा हूँ मेरा सिर्फ एक ही अडवाईस है जो भी हुआ उस दिन गलत हुआ ऐसा नहीं होना चाहिए था वाइलेंस कभी नहीं होना चाहिए बहुत लोगों ने कुछ खुमलों को बुला कि खुमलों को हटा देंगे ये हो जाएगा ये मैं सिर्फ एक ही बात बोलना चाहता हूँ कि सब लोग आये तीन दिन बाद लकी अली था पापौन आया, पूरा इंडिया ने देखा कि 35,000 तीपरासा लोग ने enjoyment किया, कल अगरतला के बहुत लोग आये, बिंगॉलीज लोग आये मानिपूरीज लोग आये, सब ने enjoy किया और सब ने देखा कि कहीं भी कुछ violence नहीं हुआ, कुछ जगड़ा नहीं हुआ उससे हमारा चबी अच्छा बड़ा उससे वहां के लोकल लोगों को भी पैसा मिला, economy में भी मुनाफ़ा हुआ तो मैं सिर्फ एक ही बात बोलना चाहता हूँ 2022 एक नया साल है मैं political leaders को जो मेरे संग नहीं है जो मुझसे नाराज है मैं आपको अभी भी प्यार करता हूँ मैं आपको अभी भी सम्मान करता हूँ सिर्फ अहंकार और ego को आप थोड़ा अलग रखिए ego और अहंकार से हमारा nation कभी आगे नहीं बढ़ सकता है मैं बुबागरा का रोल आदर करना चाहता हूँ मैं आपसे competition करने के लिए मेरा मन भी नहीं और मैं करना भी नहीं चाहता हूँ मैं society को उठाना चाहता हूँ मैं corruption को खतम करना चाहता हूँ और मैं जानता हूँ कि दो-तिन जगे में करॉप्शन वापस मुझे दिखाए पड़ रहा है आप हमको हिल्प कीजिए क्योंकि मैं इस पब्लिक लाइफ में किसी को किसी से चोरी करने के लिए नहीं आया हूँ माफियाजम करने नहीं आया हूँ मैं तृप्रा का भलाब चाता हूँ तो बस यही मेरा मेसेज है तृथिर जमतिया अगर आप उनको कुछ बोलना चाहते हैं तो आप बोलिए कि महराजा आज भी उनको प्यार करता है और उनके खिलाफ नहीं है मेरा दिल बहुत बड़ा है मैंने सब को माफ किया है और मैं सब के साथ प्यार से आगे बढ़ना चाहता हूँ लास्ट क्वेस्टिन इस फ्रॉम ओकी राकेश दे बर्मा राकेश दे बर्मा येस मैंने देखा है राहूल गांधी ने ले लदाक के लिए एक सेपरेट स्टेट हूट का बात परसो ही उन्होंने प्रेस कॉंफरेंस में रखा अब ये बहुत इंट्रेस्टिंग बात है कि ले लदाक जिसका पॉपिलेशन हमारे तुरुपरा से बहुत छोटा है जिसका वो भी बाउंडरी एरिया में है वहां की लोग भी एक टाइम मिजोरिटी में थे तब उनके लैंग्विच कल्चर सभ्यदा खतरा में हुआ आज अगर नैशनल पार्टी जैसे की कॉंग्रेस ले लदाक को यूनिन टेरिट्री या सेपरेट स्टेट होट के बारे बात कर रही है अगर आज राहुल गांदी कार्भी अंगलोंग डिस्टिक के बारे भी उस इशू में बात डिसकाशन उन्होंने किया है तो ये बहुत अच्छा चीज है क्योंकि तुरुप्रा का तो पॉपिलेशन ले लदाक से पांस टाइम जादा है एरिया भी है और हमारा भी सिचुएशन वैसे के वैसे ही है कि हमारे भी लैंग्विज, कल्चर और आइडेंटिटी खत्रे में है तो अगर एक नाशनल पार्टी ने ये स्टेप लिया है और ये मैंने निउस्पेपर में देखा है और मैंने उनका प्रेस स्टेटमेंट भी देखा है तो मैं वेलकम करता हूँ, मैं यही अपील कर सकता हूँ कि जब मेरे दिली के यातरा में, अभ्यान में शिर्फ सेना के लोग आये थे, बीजेपी के लोग आये थे, कॉंग्रिस के बहुत बड़े लीडर आये थे, आम आदमी के लीडर आये थे तो अगर आप हमारे बारे सोचेंगे हम लोग तुरुपरा के हैं हम लोग भी नौर्थीस के हैं हमने भी बहुत देश के लिए sacrifice किया है हम भी देश को प्यार करते हैं अगर आप हमारे इस्यू को पार्लिमेंट में उठाएंगे तो दक्तिप्रासा people and the people of तुरुपरा will be very happy last question, मैं last question ले रहा हुँ उसके बाद यह अनन आंगी जमातिया I'm not getting your question clearly Bhagra, Please provide English background smart teacher to English medium school I want school like DPS we're trying our best श्रीपंग्ल देवर्म रतन पूर से मैं ट्राए कर रहा हुँ funds की कम है लेकर मैं ट्राए कर रहा हुँ अच्छा इस फ्रॉम अच्छा इस फ्रॉम यह हैनर्स मनी लुकेश इस फॉरिंड टेकिंग ओवर विदिन टीड़िए अच्छा इस फॉरिंड डॉटैंगो अच्छा इस फॉरिंड ऑवर जाम गर्म opens up शॉरिंड एनमंड गर्णी टो यह चुझछू इस घ्रॉड गंवर लगिवेख एक्छ टीड़िए इस कश्छा क्यों पाहते हैं and that is another very key area but thank you for raising this issue I understand and I appreciate your question last question Aristhol Jamatya I am from Roisavari village 8 no dyke since childhood no telecommunication no geo network airtel only 2-3 km please Narikal Baga are never known behind the truth Aristhol Jamatya I will talk to Rajesh Tripura and I will try to come to this area in the month of January or February and whatever communication problem there is a local MLA I will talk to him and I will try to see I will help you every day of my life I really want to help you all as you can see all my dogs are there also okay so everyone thank you for thank you for coming and this was our last meeting this year it is a very nice year of the year of my life and I will tell you all that I want to help you all and I will tell you all that the next year we will be positively सबस्तिवली आगे बढ़ेंगे नेगिटिविटी को छोड़ेंगे और जो थर्ड वेफ कोवेट का आने वाला है उसको भी हम एक होकर पूरे लोग तुरुप्रा में बिंगॉली हो तिप्रासा हो हिंदू हो क्रिशिन हो मुस्लिम्स हो एक संग होकर हम लोग इसको उसको हम समझ ठीक से लगेंगे तो मुझे लगता है कि देश आगे बढ़ेगा मुझे लगता है कि हमें ऐसा भी पॉलिटिशन का भी दरकार है जो धन्दे के लिए पॉलिटिक्स नहीं करता है जो दिल से काम करता है और हमें ड्रक्स से भी लड़ना है मैं आप सब को बोल हूँ कि इतना अच्छा शो रहा खुमलूंग में हम वैसी चीज दूसरे जगह में करना चाहते हैं मैं टोरिजम को बढ़ाना चाहता हूँ मैं आप लोगों को एक ऑपरचूनिटी देना चाहता हूँ जहां में हम लोग पॉलिटिक्स कम और डेवलप्मेंट जादा करें औ पर हमको ये पुराना रखम का पॉलिटिक्स जिसमें हम किसी को एक दूसरे से लडा कर, मिशिल करा कर, जगडा कर, किसी का पुतला जला कर हम लोग ऐसा पॉलिटिक्स करेंगे तो नुकसान स्टेट कही होगा, नुकसान हमारा फ्यूचर का होगा I love all of you all, I wish everyone once again Merry Christmas and a Happy New Year and more importantly in 2022 I want Thansa, this Thansa is for all of us and if we have Thansa, believe me, like Leh in Ladakh, like Karbi Anglong, like many parts of India, we can also unite and ask for a constitutional right within the constitution of India and that of Greater Tipra Land Belaino Hambai, thank you and one message to all my opponents in politics Manik Babu, Happy New Year, आप इतने साल CM रहे हैं, आपने उस दिन मेरे खिलाफ कुछ कहा, मुझे कोई आपत्ती नहीं है, मैं आपको इज़त करता हूँ Happy New Year, Manik Babu, हमारे मुख्य मंत्री जी, आप स्टेट के मुख्य मंत्री हैं, आप कहते हैं कि श्रेश्त रुपरा है, आपको चाहिए तो प्लीज, बहुत लोग जो ड्रग्स का बिजनिस कर रहे हैं, बहुत लोग जो ड्रग्स में आज व्यापार चल रहा है बहुत लोग उनको गवर्मेंट भी प्रोटेक्शन करता है, आप उनके खिलाफ जोर सिक आप कारवाई कीजे, हम विपक्ष में हैं, तभी भी हम आपको पूरा समर्थन करेंगे लेकिन ये जो नशामुक तुरुपुरा जब तक खतम नहीं होगा, जब तक बंगलादेश से वो ड्रग्स तुरुपुरा नहीं आएगा और उनको पूलिटिकल प्रोटेक्शन नहीं मिलेगा, आप उसके खिलाफ जाईए, हम हैं मैं जितिंद्र चोधरी को बेलाई नो हमबाय बोलना चाहता हूँ, आपने मुझसे दिली में बात की, मैं जानता हूँ कि अगर आपको तुरुपुरा कबारे कुछ करना है, तो मेरे संग बेटकर ही हमको कुछ आगे बढ़ना पड़ेगा, तू बेवार, तू एंसी देव बेलाई नो हमबाय